आज हम सीखेंगे readymade Saudi style single layer canvas forehead nosepiece. So ये nosepiece जो है ये एडजस्टेबल इलास्टिक के साथ है, तो आप इससे इस तरह से चेहरा ओपन भी कर सकते हैं और कवर भी कर सकते हैं। वीडियो में दिखाया गया साइज़ सभी यंग गर्ल्स और लेडीज़ को फिट आएगा। सो आप मेरे मेजरमेंट का फॉलो करते हुए अपना ये nosepiece बना सकते हैं। अब ये nosepiece बनाने के लिए यहाँ पर हमें आधा मीटर कपड़े की ज़रूरत होगी, तो आप हैवी शिफॉन या थिक जॉर्जेट ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये थिक जॉर्जेट फैब्रिक लिया है, या फिर आप कोई भी ऐसा कपड़ा ले सकते हैं जो ट्रांसपेरेंट ना हो। अब ये nosepiece वाला जो हमारा फैब्रिक है, इसकी जो चौड़ाई हमने ली है वो तेरह इंच ली है, तो कम से कम तेरह इंच चौड़ाई लेनी होगी और इसकी जो लंबाई है वो बारह इंच लेनी होगी। तो अब मैं आपको बता देती हूँ, ये हमारे nosepiece की बारह इंच जो है लंबाई रहेगी और इसकी जो चौड़ाई रहेगी वो तेरह इंच है। अब इसका जो कैनवास फोरहेड पीस है वो ये मैंने इस तरह से कैनवास को फैब्रिक पर पेस्ट कर लिया है। कैनवास की चौड़ाई ढाई इंच ली है और इसकी लंबाई जो है वो अट्ठारह इंच ली है। अब कैनवास की लंबाई से एक इंच एक्स्ट्रा हम कपड़े की लंबाई ले लेंगे। तो इस कपड़े की जो लंबाई है वो मैंने उन्नीस इंच ली है और इस कपड़े की चौड़ाई हमने साढ़े छः इंच ली है। तो देखिए यहाँ से ये इस तरह से साढ़े छः इंच है। अब कैनवास को हमने फैब्रिक पर आयरन की हेल्प से इस पर पेस्ट कर लिया है और कुछ इस तरह से देख सकते हैं आप, हमने पेस्ट किया है, ऊपर से आधा इंच चढ़ा दिया है और इस तरह से फोल्ड करने के बाद आधा इंच आगे की तरफ निकला है। और यहाँ से आप देख सकते हैं इस साइड से और इस साइड से भी आधा आधा इंच हमने फैब्रिक निकाल दिया है। तो इस तरह से हमने फोरहेड पीस तैयार कर लिया है और ये हमारा nosepiece है। और साथ में हमने ये तीन इंच चौड़ी एक पट्टी ली है, इसमें से हम दो स्ट्रिप कट करेंगे साइड में स्ट्रिप्स लगाने के लिए। और ब्लैक कलर की ये इलास्टिक ली है, ये क्वार्टर इंच चौड़ी है। यही इलास्टिक लगाकर हम अपना nosepiece को एडजस्ट कर सकते हैं, यानी फेस को कवर भी कर सकते हैं और ओपन भी कर सकते हैं। अब इलास्टिक में हमें ये चार पीस लेने हैं डेढ़ डेढ़ इंच लंबे। तो यहाँ पर हमने चारों पीस की लंबाई इस तरह से डेढ़ इंच कट कर लेनी है। तो चलिए अब देख लेते हैं इसको स्टिच कैसे करना है। सो ये स्ट्रिप पट्टी और फोरहेड पीस साइड में रखेंगे और ये इलास्टिक और nosepiece को हमने स्टिच करना है। तो किसी भी कॉर्नर से हम यहाँ से फोल्ड करना स्टार्ट करेंगे। तो मैंने बारह इंच जो हमारी लंबाई है वहाँ से स्टार्ट किया। अब यहाँ से हम कॉर्नर बनाएंगे और इस कॉर्नर पर हम ये अपनी इलास्टिक रखेंगे इस तरह से। अब ये देखिए इलास्टिक मैंने जो रखी है वो बारह इंच जो हमारी लंबाई है जब एंड हो गया उसके कॉर्नर पर रखी है, यानी ये वाली जो साइड है अभी ये तेरह इंच चौड़ाई वाली है। दोनों इलास्टिक का गैप मैंने आधा इंच रखा है। अब आगे हम फोल्ड करेंगे और इस वाले कॉर्नर पे भी इसी तरह से ये दो पीस इलास्टिक के लगा देंगे। सो गाइज़, उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आएगी और आप मुझे अपना प्यारा सा फीडबैक ज़रूर देंगे। एंड ये नोज़ पीस आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में भी है। तो देखिए इस वाले कॉर्नर पर भी हमने आधा इंच का गैप लेते हुए ये दोनों इलास्टिक के पीस लगा दिए हैं। अब बाकी जो हमारी ये दो साइड बची हैं इनको भी इस तरह से क्वार्टर इंच फैब्रिक फोल्ड करते हुए हमने पूरी सिलाई कर लेनी है। अभी मैं आपको एक बार और बता देती हूँ। देखिए ये हमारी जो लंबाई है नोज़ पीस की वो 11 इंच है। 12 इंच पर हमने इसको कट किया था तो ये लंबाई जो बची है ये 11 इंच बची है। और इसके बाद यहाँ से जहाँ पर हमने इलास्टिक लगाई है ये हमारी चौड़ाई है 12 इंच, इसको हमने 13 इंच पर कट किया था तो अब ये हमारी 12 इंच बची है। सो जहाँ पर हमारी चौड़ाई है वहीं पर हमने कॉर्नर पर ये इलास्टिक लगानी होगी। तो अब आप इस तरह से समझ सकते हैं जो चौड़ाई वाला ज़्यादा हिस्सा है उसके ऊपर हमने ये इलास्टिक लगानी है। अब हमने अपना ये कैनवास वाला पीस लेना है और ये तीन इंच चौड़ी जो हमने पट्टी ली थी इसको बीच में से कट करके दो में डिवाइड करेंगे। दोनों पट्टियों की चौड़ाई डेढ़ इंच रहेगी और इनकी लंबाई जो है वो सत्ताईस इंच रहेगी इस तरह से। तो अभी फ़िलहाल ये दो हैं तो इनको हमने देखिए ऊपर से इस तरह से हाफ इंच फोल्ड करेंगे, साइड से भी आधा आधा इंच फोल्ड करके एक बार फोल्ड कर लेंगे और किनारे पर सिलाई लगाएंगे। सो यहाँ पर हम ये फीते टाइप की स्ट्रिप सिल रहे हैं। आप चाहें तो इसको डोरी वाले स्टाइल में भी सिल सकते हैं, यानी पहले एक साइड से सिलाई लगा लीजिए उसके बाद डोरी की तरह पलट लीजिए। अब इस वाले सिरे पर भी आकर हमने इसी तरह से ऊपर से आधा इंच फोल्ड करना है और उसको यहाँ लाकर पक्का कर देना है। अब जैसे एक स्ट्रिप हमने स्टिच की है वैसे ही अब हमने दूसरी स्ट्रिप भी रेडी कर लेनी है। तो देखिए दोनों स्ट्रिप हमारी सिल चुकी है। अब इनको हम बराबर पकड़ेंगे इस तरह से और उसको बीच में से कट कर देंगे। तो ये हमारी चार स्ट्रिप हो गई हैं। ये दो स्ट्रिप एक साइड में आएंगी। तो देखिए इसको लगाने के लिए हम ये कैनवास वाला पीस इस तरह से टर्न करके जहाँ तक हमारी कैनवास है वहाँ पर मार्क कर लेंगे। अब हमने दोनों कॉर्नर पर ये स्ट्रिप इस तरह से रखनी है आगे वाले फैब्रिक से मिलाते हुए, और जो हमने मार्क किया है यहीं पर सिलाई कर, करनी है इस तरह से। अब जैसे हमने ये साइड स्टिच की है ऐसे ही हम ये दूसरी साइड भी मार्क करके दोनों पट्टियों को लगा लेंगे। सो बस यहाँ पर ध्यान रखना है जो हमारी स्ट्रिप है वो कैनवास से आगे ना निकले और ज़्यादा पीछे भी ना रहे। और ऊपर से हम बराबर मिलाकर रखेंगे जो हमारा आधा इंच फैब्रिक है कैनवास से एक्स्ट्रा।
इसके बाद हमने फैब्रिक को पीछे वाले इस तरह से पलट लेना है और अब यहाँ पर हमने ये आधा इंच का जो कपड़ा है इसको छोड़ते हुए सिलाई लगानी है, यानी कैनवास के बिल्कुल बराबर बराबर। और ये दूसरा सिरा भी हमने इसी तरह से सिलाई करना है, इस तरह से कैनवास वाली साइड ऊपर रखते हुए। अब हमने इसको सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद ये दो स्ट्रिप दोनों कॉर्नर पर इस तरह से लगेंगी। अगर आप दो स्ट्रिप नहीं लगाना चाहते तो आप सेंटर में एक लगा सकते हैं। अब नोज़ पीस और फोरहेड को स्टिच करने के लिए पहले हम अपना फोरहेड पीस का सेंटर निकालेंगे। तो यहाँ से बराबर मिलाकर रखेंगे, छोटा सा एक कट लगाएंगे। अब इस कट पे हमने छोटा सा एक मार्क कर लेना है एंड एक सेंटर मार्क हमने ये नोज़ पीस में भी कर लेना है इस तरह से। अब दोनों सेंटर मार्क को हम एक दूसरे के सामने रखेंगे ऐसे करके, और जितनी दूरी पर हमारी इलास्टिक है वही सेम दूरी हमने कैनवास के ऊपर हल्के से मार्क कर लेनी है। बस सेंटर से सेंटर मिलाकर रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर दोनों साइड में हमने ये मार्क किया है। अब जितना गैप हमारा इलास्टिक में है दोनों, उतना ही गैप इसके ऊपर आया है। अब जो कैनवास के नीचे एक्स्ट्रा आधा इंच फैब्रिक है वो अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ किनारे से सिलाई करना स्टार्ट करेंगे। तो कैनवास के नीचे जितना भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे आगे की तरफ खींचते हुए हमने यहाँ पर सेट कर लेना है। और अब हम ये अपना नोज़ पीस जहाँ से हमने इलास्टिक लगाई है वहाँ से हम ये फोरहेड पीस के साथ अटैच करेंगे। तो देखिए जो इलास्टिक की दूरी का हमने गैप लिया था वहीं पर हमने इलास्टिक को इंसर्ट करना है और जो इलास्टिक की हमारी लंबाई रहेगी वो लगभग हम आधा इंच इस तरह से शो करेंगे। तो इस तरह से आधा इंच लंबी हम इलास्टिक रखेंगे और अब हमने यहाँ पर किनारे पर सिलाई कर लेनी है। बस सिलाई करते हुए ये ध्यान रखना है जो हमारा कैनवास के नीचे फैब्रिक है वो लूज़ नहीं होना चाहिए। आगे की तरफ खींचते हुए हमें पूरा वो अंदर रखना है ऐसे करके। अब ये वाली साइड की जो इलास्टिक है वो भी हम इन दोनों मार्क के जस्ट नीचे यानी अंदर के साइड में रखेंगे कैनवास और नीचे वाले फैब्रिक के बीच में, और जो इनकी लेंथ इलास्टिक की वो वैसे ही आधा इंच रहेगी। अब यहाँ आकर हमारी ये सिलाई जो है कंप्लीट हो गई है। इसके बाद यहीं से हम ऊपर की तरफ जाएंगे और आधा इंच का गैप लेते हुए ये सिलाई हम कैनवास के चारों तरफ कर देंगे। सो इससे जो हमारी फिनिशिंग है वो अच्छे से आएगी और बिल्कुल रेडीमेड जैसा बनेगा। तो कैनवास के चारों तरफ हमने एक पैर की सिलाई लगा देनी है। सो इसी सिलाई के साथ हमारा जो नोज़ पीस है वो स्टिच हो चुका है। अब मैं आपको थोड़ा सा एक बार और दिखा देती हूँ।
सिलने के बाद इसका जो मेजरमेंट है वो किस तरह से है। ये दो स्ट्रिप हैं साइड में इस तरह से और एक साइड में ये दो हैं। अब बस आपको ये देखना है जो नोज़ पीस की लंबाई है वो हमारी 11 इंच रहेगी। इससे आप ज़्यादा भी ले सकते हैं 15 इंच, बट ये शॉर्ट नोज़ पीस है। और नोज़ पीस की जो चौड़ाई है वो कम से कम 12 या 13 इंच आपको रेडी रखनी है। इसके बाद जो हमारे स्ट्रिप हैं उनकी जो लंबाई है वो मैंने 12 इंच ली है, आप 10 इंच भी ले सकते हैं। एंड साइड में हमारी ये जो इलास्टिक है ये कुछ इस तरह से खींचेंगी। सो इसी के साथ हमारा जो नोज़ पीस है वो एडजस्ट होगा फेस ओपन करने के लिए। साथ ही साथ मैं आपको और एक टिप देना चाहती हूँ, आप अपना फोरहेड पर कोई भी इस तरह से डिज़ाइनर बटन या फिर कोई भी ऐसा मेटल का पीस लगा सकते हैं जो जैसे स्टार या मून कुछ टाइप का जैसा रेडीमेड में आ रहा है, तो उस टाइप से भी आप इसको यहाँ पर एक साइड में लगा सकते हैं, सेंटर से चार इंच आगे की तरफ। और अगर फोरहेड पे नहीं लगाना चाहते तो आप इलास्टिक में कोई लोकेट टाइप का भी लगा सकते हैं, और अगर कुछ नहीं लगाना चाहते तो भी ठीक है। अब इसको देखिए पहनना तो सभी जानते होंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूंगी कि इसको पहनना कैसे है। इस इलास्टिक इनर कैप की वीडियो मैं इस वीडियो से पहले डाल चुकी हूँ, तो आप मेरे चैनल पर भी देख सकते हैं। एंड मैं जो लिंक है वो एंड स्क्रीन पर भी लगा दूंगी। अब देखिए सिंपली इसको यहाँ इस तरह से रखना है हमारा जो नोज़ पीस है, और पीछे जो स्ट्रिप्स हैं इनको चाहे एक साथ बांध दीजिए या फिर अलग-अलग इस तरह से बांध दीजिए। सो बस हमारा नोज़ पीस तैयार हो चुका है। ये साइड में जो हमारी इलास्टिक लगी है इससे हम अपना फेस इस तरह से चिन कवरेज भी कर सकते हैं। एंड पूरी तरह से अगर हम चिन के नीचे इसको करना चाहें तो भी कर सकते हैं, क्योंकि इलास्टिक है और ऐसे करके ये एडजस्ट हो जाएगी और इस तरह से हमारा फेस भी कवर हो जाएगा। तो चलिए इसी के साथ वीडियो कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ वीडियो में आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। फिर भी कोई ऐसी बात जो आपको समझ नहीं आई है या पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। एंड जो इनर कैप का मैंने वीडियो बताया है वो आप यहाँ एंड स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अपनी पसंद का आप कोई भी इनर कैप या हिजाब डिज़ाइन या अबाया डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कोई भी डिज़ाइन सजेस्ट कर सकते हैं। Thanks for watching this video.